नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विवेक है और आप देख रहे हो Trading Therapy. आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज बात करने वाले हैं ट्रेड प्लस जीरो settlement. जी हाँ दोस्तों, t+0sattlement हमारे देश के स्टॉक मार्केट के अंदर 28 मार्च 2024 के बाद लागू हो जाएगा। यह कंफर्मेशन SEBI का बोर्ड ने 15 मार्च को कंफर्म कर दी थी। दोस्तों, SEBI ने 25 शेयर के साथ t+0sattlement का बीटा वर्जन लागू कर रही है, यानी कि धीरे-धीरे करके यह भी 4 सेशन के अंदर एक कंप्लीट करने का प्रोग्राम है। दोस्तों, बीटा वर्जन का ट्रायल 3 मंथ का चलेगा, जिसके बाद आगे का प्रोसेस होगा, जिसमें से आप बोल सकते हो बीटा वर्जन का दूसरा वर्जन वापस आएगा, जिसमें कुछ और कंपनियों को लिया जाएगा और फिर से मार्केट में ट्रायल करी जाएगी। दोस्तों, आपको बता दूं कि t+1 settlement का प्रोसेस आपका 2021 स्टार्टिंग से ही स्टार्ट हो गई थी और कंप्लीट आपका मार्च 2023 के अंदर करी गई थी, यानी कि लगभग इसमें 3 साल का ड्यूरेशन आपका लग गए थे। अगर मैं क्लियर वे में बताऊं तो इसको भी 4 सेशन में कंप्लीट करी गई थी, जिस तरीके से t+0sattlement लागू करने का कोशिश किया जा रहा है। दोस्तों, आपके दिमाग में आ रहे होंगे कि trade settlement एक्चुअल में होता क्या है। दोस्तों, जब आप कैश मार्केट के अंदर कोई शेयर का buy as well as sell करते हो तो ये ट्रेड कब तक सेटल करी जाएगी, this is the timing. Like this, अगर आप कोई इंसान अगर आपसे बोल रहा है कि t+1 settlement करी जाएगी, इसका मतलब होता है कि आपने जिस दिन ट्रेड करा उसके एक दिन के बाद सेटल किया जाएगा। जैसे मंडे के दिन मैंने ट्रेड करा तो आपका ट्यूसडे के दिन आपका डीमेट अकाउंट के अंदर सेटल कर दिया जाएगा। उसी तरीके से दोस्तों, अगर t+0sattlement अगर कोई बोल रहा है तो इसका मतलब होता है कि आज के डेट में ही आप ट्रेड करोगे और आज के डेट में ही आपके अकाउंट में सारी चीज़ सेटल कर दिया जाएगा। दोस्तों, अब एक सबसे बड़ी सवाल है कि जो t+0sattlement है इसमें किन्हें सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसमें 3 सबसे बड़ा बेनिफिट्स आपको मिलने वाला है, जिसमें इंस्टेंटेनियस ट्रांजैक्शंस लाइक दिस, अगर हम कोई शेयर को सेल करते थे तो हम सेम डे अपने अकाउंट के अंदर यानी कि सेविंग अकाउंट के अंदर हम ट्रांजैक्शंस नहीं कर पाते थे, तो ये सबसे बड़ी कंसर्न थी। लेकिन जैसे ही आपका t+0sattlement लागू हो जाएगा तो यहाँ पर आपको सेम डे ही अपने डीमेट अकाउंट से अपना सेविंग अकाउंट में ट्रांजैक्शंस का फैसिलिटी अवेलेबल कर दिया जाएगा। दोस्तों, दूसरा सबसे बड़ा फायदा है लिक्विडिटी का। दोस्तों, जैसे ही आपका t+0sattlement लागू हो जाएगा आपके पास लिक्विड फंड बहुत सारा होगा। लाइक दिस, आप सोचो कि t+2 settlement या t+0 settlement, settlement लागू था तो वहाँ पर प्रॉब्लम ये होती थी कि आपका एक दिन तक आपका पैसे वहाँ पर फंस जाया करते थे। लेकिन अभी के बाद आप अपनी पूरी कैश का 100% अप्लाई करके अपनी ट्रेडिंग में अप्लाई कर सकते हो और वहाँ से अच्छा बेनिफिट आप उठा सकते हो। दोस्तों, तीसरा सबसे बड़ा बेनिफिट मिलेगा म्यूचुअल फंड कंपनियों को और साथ में उनका इन्वेस्टर को भी। इसका, इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने कोई म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आपने इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप सारे लोगों को पता है कि आज के रेट में t+2 settlement लागू किया जाता है। इसका मतलब कि अगर आपने आप बोल सकते हैं मंडे के दिन करा तो आपको ट्यूसडे वेडनेसडे के बाद ही आपके अकाउंट में सेटल डाउन करी जाएगी, तो यानी कि एक लंबी प्रोसेस हो जाती है। तो अगर जैसे ही टी प्लस जीरो settlement लागू हो जाएगा तो t+1 settlement में ही आपका प्रोसेस कर दिया जाएगा। इसका मतलब कि आज अगर आपने म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करा है तो यह settlement आपका अगले दिन t+1 settlement में ही आपको शो करने लगेगा। इससे एक और फायदा मिलेगा कि लाइक दिस अगर किसी को अगर विड्रॉल करना है अपने म्यूचुअल फंड के अंदर से तो वो पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं। और दोस्तों हम लोग वर्ल्ड मार्केट में समझते हैं कि कौन से ऐसे कंट्री है जो आज के डेट में t+0 settlement या फिर और कोई settlement करती है। तो मैं बहुत सारा रिसर्च करा, विकिपीडिया पढ़ा, तो मेरे को एक चीज़ क्लियर हुआ कि यूएस के अंदर t+2 settlement अभी के डेट में यूएस ट्राई कर रही है t+1 settlement लागू करने का। जापान में अभी के डेट में टी प्लस टू है। उसी तरीके से यूके के अंदर भी टी प्लस टू settlement और जर्मनी के अंदर भी आपका टी प्लस टू settlement है। वहीं पर चाइना की बात करा जाए तो China T plus one settlement में कुछ साइकिल्स है जिसके अंदर करती है, लेकिन मैक्सिमम उनका ट्रांजैक्शंस टी प्लस वन या फिर टी प्लस टू के अंदर ही करी जाती है। दोस्तों अगर भारत की बात करूं तो Bharat T plus zero settlement लागू करने वाला वर्ल्ड का दूसरा सबसे बड़ी कंट्री है और अगर भारत इस चीज़ में सफलता हासिल कर लेती है तो वर्ल्ड लेवल पर भी एक बड़ा मुकाम होगा। क्योंकि देखो वर्ल्ड लेवल पर अगर वर्ल्ड स्टैंडर्ड की बात करूं तो आपके पास जितनी अच्छी फैसिलिटी उतने ही वर्ल्ड का जो इन्वेस्टर है आपके पास आएंगे। तो आने वाला वक्त में भी हमारे देश के अंदर बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है जो एज ए इन्वेस्टर हमें बहुत सारा फायदा मिलने वाला है। लाइक दिस इस वीडियो के अंदर बहुत सारा आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस मिले होंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक जरूर करना दोस्तों, क्योंकि इससे हम सारे लोगों को मोटिवेशन मिलता है। जय हिंद दोस्तों, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में।